Mobile संडास और सत्यानाश। जी हाँ, आप बोलेंगे ये क्या उटपटांग टॉपिक उठा के लाते रहते हैं, पर जी हाँ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपकी लाइफस्टाइल से जुड़ा हुआ और बहुत सारे लोग ये प्रैक्टिस करते होंगे। वो प्रैक्टिस क्या है कि कई सारे लोग जब वॉशरूम जाते हैं, मतलब शौचालय के लिए जाते हैं, और वो वहाँ पर mobile लेकर जाते हैं, ठीक। Mobile लेके जाके वो वहाँ पर बैठते हैं और बैठने के बाद उनका पूरा फोकस mobile में लगा रहता है और सोचते रहते हैं आधे घंटा एक घंटे में कहीं जाकर पेट साफ होगा। और ये एक आदत आपकी सेहत का कैसे सत्यानाश करती है, पेट की कैसे बीमारियां पैदा करती है और उसके लिए क्या उपाय आपको करना चाहिए, पूरी जानकारी आज इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में और आज हम बात कर रहे हैं mobile संडास और सेहत का सत्यानाश, ऐसे लोगों के बारे में जो कि mobile को शौचालय में लेके जाते हैं। अभी कुछ दिनों पहले एक पेशेंट आए क्लिनिक में और उन्होंने बोला कि उनको आजकल पाइल्स की तकलीफ़ हो रही है। ठीक है, पाइल्स की तकलीफ़ हो रही है, बहुत सारे लोगों को होती है, कोई बड़ी बात है नहीं। फिर जब उनसे उनकी हिस्ट्री लेनी शुरू हुई, उनकी डिटेल्स लेना चालू हुआ, उनसे पूछा कि आपको पेट साफ़ करने में कितना टाइम जाता है, तो उन्होंने बोला पेट साफ़ करने में मुझे कम से कम आधे घंटे से लेके 45 मिनट तक का टाइम तो लगता ही है। ठीक है भाई, इतना टाइम क्यों लगता है या आप क्या करते हो इतने टाइम तक? बोले करना क्या है, mobile लेकर जाता हूँ, मैं बैठ जाता हूँ, जब प्रेशर आना होता है आता है, वरना बैठ के mobile देखते रहता हूँ। और कई बार प्रेशर नहीं आता है तो फिर मैं खुद से प्रेशर लगाना चालू कर देता हूँ। आप में से बहुत सारे लोगों को ये आदत होगी कि शौचालय में जाकर mobile ले जाकर वहाँ पर जब पेट साफ़ करने जा रहे हैं, mobile लेकर जा रहे हैं और उस mobile को देखते हुए बहुत बार ज़ोर ज़ोर से प्रेशर लगाने का काम करते हैं। इसे संस्कृत में प्रवाहन कहते हैं। अब ये प्रवाहन करता क्या है, देखिए आयुर्वेद आप जब भी पढ़ेंगे तो उसमें दो चीज़ें बोली गई है कि जो वेग होते हैं, वेग मतलब जो आपकी नेचुरल अर्जेस होती हैं, जैसे कि यूरिन है मतलब पेशाब है, मल त्याग है, लैट्रिन है, गैसेस है, नींद है, ढकार है, भूख प्यास, ऐसे करके जो भी नेचुरल चीज़ें आती हैं, मतलब जिस पे हमारा कंट्रोल नहीं है, वो अपने आप आती हैं। अब कोई ऐसे तो नहीं बोल सकता मैं ज़बरदस्ती ढकार लूँगा, ढकार नेचुरल आती है, नींद नेचुरल आती है, गैसेस निकलना, वो सारी चीज़ें नेचुरल होती हैं। ठीक, इन नेचुरल चीज़ों को जिसे कि वेग संस्कृत में कहा जाता है, ठीक, ऐसे तेरह तरह के वेग हैं। ये जो तेरह तरह के वेग हैं या नेचुरल अर्जेस जो आती है, उसे जब भी ज़बरदस्ती दबाया जाता है तब, और ज़बरदस्ती पैदा किया जाता है, इन दोनों कंडीशन में आपका शरीर खराब होता है, ऐसा कहा गया है चरक संहिता में। इसलिए ना वेगान धारियेत करके उन्होंने श्लोक की शुरुआत ही उस चैप्टर की ऐसी की है कि कभी भी जो नेचुरल चीज़ें हैं उन्हें रोको मत, और एक वो वार्निंग देते हैं कि कभी भी इन नेचुरल चीज़ों को ज़बरदस्ती पैदा मत करो। तो ऐसे लोग जो कि शौचालय में mobile लेकर जाते हैं, होता क्या है, सबसे पहले हम सभी जानते हैं कि हमारा दिमाग एक टाइम पर एक ही काम कर सकता है। आप चाहे कितना भी मल्टीटास्क कर रहे हो, पर दिमाग एक टाइम पर एक ही चीज़ को हैंडल कर सकता है। जो मैक्सिमम आबादी है, 99% जो आबादी है दुनिया की, वो इस टाइप की है। ठीक, जब आप mobile लेकर जाते हैं तो क्या होता है, आपका ध्यान लगा है उस चीज़ पे और नेचुरल जो एक ब्रेन का आपकी पेट की मसल्स के साथ कनेक्शन है वो प्रॉपरली होता नहीं। यही चीज़ हमें जिम में देखने मिलती है कि कई लोग हेडफोन लगा के वर्कआउट कर रहे हैं, तो या तो उनका ब्रेन उस म्यूज़िक को समझ सकता है या उस व्यायाम को समझ सकता है। तो जो ब्रेन का जो माइंड मसल कनेक्शन जिसको बोलते हैं वो प्रॉपर होता नहीं। सेकंड, ऐसे लोग बहुत बार क्या करते हैं कि पेट साफ नहीं हो रहा है इसलिए बहुत बार जोर लगाते हैं, आ, आ, ऐसे करके अलग-अलग साउंड निकालते रहते हैं। ये जो जोर लगाने के कारण क्या होता है कि आपकी जो एनल रूट या जो मल मार्ग की यहाँ की जो आपकी मसल्स हैं, ठीक है, उनके ऊपर प्रेशर पड़ता है या वहाँ की जो वेन्स है उनमें प्रेशर पड़ता है और उस प्रेशर को पढ़ पढ़ के आप बहुत बार देखोगे कि पाइल्स जैसी समस्याएं होने लग जाती हैं। तो इंटरनल पाइल्स, एक्सटर्नल पाइल्स, इस तरह की बहुत सारी बीमारियां हमें देखने मिलती हैं। और यही प्रवाहन आपके जो अतड़ियाँ हैं उनको भी वीक करने का काम करता है। या आयुर्वेदिक शब्दों में कहें तो ज़बरदस्ती आप वात को या मल को निकालने की कोशिश कर रहे हो, इसलिए वायु रिलेटेड जो भी रोग है वहाँ पे फिशर होने की तकलीफ होना, वहाँ पे कट्स हो जाना, या लेटरिन का जो एरिया है वहाँ पे दर्द होने लगना, बार बार पाइल्स, सूखा पाइल्स, ब्लीडिंग पाइल्स, या कई बार ज़्यादा प्रेशर के कारण वहाँ की जो वेन्स है वो फट जाना, इस तरह की तकलीफ़ें बहुत सारी देखने मिलती हैं जो कि आपकी पेट की अग्नि भी ख़राब करती है और आपके सेहत का सत्यानाश भी करती है। तो इसके लिए करें क्या? तो बहुत से लोग बोलेंगे हमें थोड़ी मज़ा आता है प्रेशर लगाने में, पेट साफ़ नहीं हो रहा है इसलिए प्रेशर लगा रहे हैं। तो आपका पेट साफ़ क्यों नहीं हो रहा है, सबसे पहले उन कारणों को ढूंढिए। मैंने जो समान वायु और अपान वायु के ऊपर वीडियो डाले हैं यूट्यूब पे, mishraveda इस चैनल पे, वो वीडियोस आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये दो वायु का ठीक होना कितना ज़रूरी है। एक, आप खाना खाते हैं, खाना आपके हजम करने का काम समान वायु का है। अब ये समान वायु अगर ठीक से आपके फूड को प्रॉपरली डाइजेस्ट करके डिवाइड नहीं कर पा रही है तो भी आपको पेट साफ नहीं होगा। और मल को जो निकालने का काम है वो अपान वायु का काम है, वो अपान वायु ठीक से काम नहीं करेगी तो भी आपको पेट साफ नहीं होगा। तो उसके लिए इलाज क्या है? इलाज में सिंपल सी बात है, आप अपने डाइट को ठीक कीजिए, सोने का और खाने का टाइम फिक्स कीजिए। रात का खाना आप जब भी खाते हैं उसके लगभग 10 से 12 घंटे बाद ही आपका पेट साफ़ होगा। तो अगर आप रात को 12 बजे खा रहे हैं और सोच रहे हैं कि मैं सुबह 5 बजे उठ जाऊँ पेट साफ़ होगा, ऐसा होता नहीं। कई बार 12 घंटे, 14 घंटे या 16-16 घंटे तक का शरीर को टाइम लगता है उस फूड को हजम करके प्रॉपर डाइजेस्ट करके मल के रूप में निकालने के लिए। तो 2 से 3 चीज़ें आप कर सकते हैं जो बहुत ईजी तरीके से मिल जाती हैं, जो आपको पाचन में भी मदद करेगी, पेट साफ में भी मदद करेगी और आपको प्रेशर नहीं लगाना पड़ेगा। नंबर 1, अगर आपको चिकना मल होने की तकलीफ़ है कि मल होता तो है थोड़ा थोड़ा होता है और उसमें चिकनापन बहुत ज़्यादा होता है, तो ऐसे टाइम पे हरीतकी जो औषधि है वो बहुत अच्छा काम करती है, जिसे आम बोलचाल की भाषा में हम हरड़ बोलते हैं। तो जो बड़ी वाली हरड़ मिलती है उसका पाउडर मिल जाएगा।
एक चम्मच हरड़ का पाउडर, आधा चम्मच सौंठ जिसको जिंजर बोलते हैं, सूखा जो अदरक होता है, जिंजर पाउडर या सौंठ का पाउडर, और दो चुटकी सेंधा नमक, ये मिलाकर आप खाना खाने के पहले सुबह शाम गर्म पानी से ले सकते हैं। आप में से ऐसे लोग जिनको गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है, हरड़ बर्दाश्त नहीं होती, वो उसकी मात्रा और कम कर दीजिए, हरड़ और सौंठ की मात्रा और ज़्यादा कम कर दीजिए। जैसे वन फोर चम्मच हरड़ लिया आपने, दो चुटकी सौंठ डाला और एक चुटकी सेंधा नमक, इस तरीके से ले सकते हैं। तो ये आपके मल या जो आपकी वायु है उसको अनुलोमन होने में मदद करेगा और जो आपका मल ठीक से निकलता नहीं उसे निकलने में मदद करेगा। साथ ही ये अग्नि को भी अच्छा करने का काम करेगा। एक ये चीज़ कर सकते हैं। आप में से ऐसे लोग जिनको गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है और किसी भी कारण से हरण नहीं ले सकते, तो ऐसे लोगों के लिए आंवले का जो जूस है वो एक बहुत अच्छा सारक है जो पेट को क्लियर करने में मदद करेगा, वो आप ले सकते हैं। तो पंद्रह से बीस एम एल आंवले का रस लेना वो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। ऐसे लोग जिनको मल बहुत ज़्यादा कड़क होता है इसलिए पेट साफ नहीं होता, तो उनके लिए आंवला और मुनक्के का पानी बहुत अच्छा काम करेगा। पचास ग्राम काला सूखा जो काली सूखी द्राक्ष जिसको बोलते हैं, जो अंगूर सूख जाता है, मुनक्का ब्लैक रेजिन्स जिसको बोलते हैं, तो पचास ग्राम मुनक्का, पानी एक लीटर, उसके अंदर एक चम्मच आंवले का पाउडर डाल दो, उबाल कर हाफ कर लो और ये पानी को छान के मुनक्के को फेंक दो और इस पानी को चाय के जैसा अगर आप सिप सिप करके पियेंगे तो ये पेट साफ करने में मदद मिलेगा। और लास्ट, अगर सारे इन उपायों को करने के बाद भी आपका पेट साफ नहीं होता और पंद्रह बीस साल से आप कोई भी जो मार्केट में चूर्ण मिलते, पेट साफ करने की जो फाकी या चूर्ण मिलता है, वो खा खा के अगर आपने आपका इंटेस्टाइन, अतड़ियों को वीक कर लिया है, कमज़ोर कर लिया या ड्राई कर लिया है कि भाई पेट साफ करने का मैं दवा खाऊंगा तो ही पेट साफ होगा, ये कंडीशन पे आप पहुंच गए, तो ऐसे में खाना खाते समय बीच में एक चम्मच देसी गाय का घी और एक चुटकी सेंधा नमक ये प्रैक्टिस में लाना चाहिए। साथ ही साथ जो आपके नज़दीक में पंचकर्म सेंटर होगा वहाँ पे जाके आठ दिनों का एक योग बस्ती नाम का ट्रीटमेंट होता है, जिसमें पाँच दिन तेल और एक दिन काढ़ा, इस तरह का ट्रीटमेंट किया जाता है। वो ट्रीटमेंट आप करते हैं तो आपकी जो अतड़ियाँ हैं वो नॉर्मली काम करने लगती हैं, जो आपके शरीर में वायु बढ़ी हुई है वो शांत होती है और आपको बहुत ज़्यादा प्रवाहन करने की ज़रूरत नहीं मिलेगी। आप जाएंगे पाँच से पाँच मिनट के अंदर आपका पेट साफ़ हो जाएगा। जब पाँच मिनट में पेट साफ़ हो जाएगा तो आपको वहाँ पे मोबाइल की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो मोशन करते समय, खाते समय या किसी भी टाइम पे मोबाइल का यूज़ आपकी उस जो आप प्रक्रिया कर रहे हो उसके लिए अच्छा नहीं है, वो अवॉइड करना चाहिए। और अगर शौचालय में जाके आपको मोबाइल को यूज़ करना पड़ रहा है तो आप सोचिए कि आपने अपनी सेहत कहाँ तक ख़राब करके रखी है। जाते जाते आप में से ऐसे लोग जिनको मल बहुत ही ज़्यादा चिकना होता है, थोड़ा थोड़ा निकलता है और वो इस कारण परेशान है, इसलिए मोबाइल लेके बैठे रहते हैं, तो उनके लिए करेले का जूस एक अच्छे से पेट साफ करता है। केवल सात से दस दिनों के लिए अगर आप बीस से पचास एम एल की मात्रा में करेले का जो जूस होता है, रस होता है, वो लेते हैं तो भी मल का चिकनापन आपका निकल जाएगा। जो कफ बढ़ा हुआ है वहाँ पे वो भी कम होने में मदद मिलेगी। और लास्ट एक टॉनिक यूज़ कर सकते हैं आप डेली अपने लाइफ में, त्रिफला नाम का एक जो टॉनिक जो कि पाइल्स भी, भी काम करता है, पेट भी, भी काम करता है। तो रात में सोते समय त्रिफला पाउडर आधा चम्मच, वन फोर्थ चम्मच घी और दो से चार ड्रॉप शहद मिलाकर अगर आप खाते हैं तो आपका नित्य पेट साफ होने में मदद मिलेगी और आपको प्रवाह ऊ आ ई वाला जोश नहीं लगाना पड़ेगा। तो ये वीडियो आपको कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और आप ऐसे किस टॉपिक पे वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।